हेलो दोस्तों, Hi Tech Rohit चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, स्टॉक मार्केट क्लासेस की आज की हमारी फोर्थ लेसन है। तो जो लोग भी प्रीवियस के तीन लेसन नहीं देखा है, आप लोगों से मैं रिकमेंड करूंगा कि शुरुआत के तीन लेसन देखा है तभी आपको ये लेसन समझ में आएगी। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार अहम रेशियो के बारे में, sales growth, ROE ratio, ROCE ratio और साथ ही प्रॉफिट ग्रोथ के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं Sales Growth. यहाँ पे आपको दिख रही है 9.53%। ये कंपनी नेस्ले की है और इसकी लास्ट ईयर जो प्रॉफिट ग्रोथ हुई है वो आपको साफ-साफ दिख रही है कि 9.53%। इसको आप और भी अच्छे से समझ सकते हो। आप नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको Sales Growth का एक ग्राफ दिखेगा, जहाँ पे आपको पिछले पाँच साल तक का दिखा रहा है। पिछले पाँच साल में आप देख सकते हो ये कंपनी ने 4.65% की ग्रोथ करी है। लास्ट तीन साल में इसने 10.6% की और लास्ट वन ईयर में 9.53% की। तो आप किसी भी कंपनी का एनालिसिस करने के लिए लास्ट फाइव ईयर से लेकर के लास्ट वन ईयर तक का देख सकते हो कि जो ग्राफ है ये कंटिन्यूस इंक्रीज हो रहा है कि नहीं। अगर ये ग्राफ कंटिन्यूस इंक्रीज कर रहा है तो ये कंपनी बहुत ही इंटरेस्टेड होगी हमारे लिए, क्योंकि कोई भी कंपनी अगर लगातार ग्रोथ दे रही है इसका मतलब कंपनी बहुत ज़्यादा बेटर है। आप देख सकते हो कि पिछले तीन साल में इसने 10.6% की ग्रो करी है और पिछले एक साल में 9.53, यहाँ पे थोड़ा सा कम हुआ है। इसका रीज़न आप सभी को क्लियर होगा, क्योंकि ड्यू टू कोविड नाइन्टीन ये ग्राफ बहुत सारे कंपनी में थोड़ा सा इफेक्टिव हुआ है। अगर ऐसा नहीं हुआ होता तो ये कहीं ना कहीं 12% या 13% या फिर उससे भी ज़्यादा होता, लेकिन फिर भी इतना सब कुछ बंद होने के बाद भी इसने लगभग लगभग वो रेशियो को मेंटेन करा है, तो बहुत बड़ी बात है। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग ROE रेशियो का, जिसका पूरा नाम है रिटर्न ऑन इक्विटी। ये हम लोग चेक करते हैं, दो चीज़ के ऊपर ये डिपेंड करता है। आप यहाँ पे रेशियो देख सकते हो कि ROE रेशियो जो है 70.27%, जो कि बहुत हाई है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। ये कैसे समझेंगे किसी का ROE रेशियो कितना बढ़िया होने से उसको हम बढ़िया बोल सकते हैं। तो आप नीचे यहाँ पे ROE का ग्राफ आपको दिख जाएगा। यहाँ पे भी आपको पिछले पाँच साल का ग्राफ आपको दिख जाएगा। पिछले पाँच साल में जो इसका ROE रेशियो था वो अराउंड 40.98% था। पिछले तीन साल में बढ़ के 50.71% हो गया और पिछले लास्ट ईयर में ये 70% तक बढ़ा है। तो आप देख सकते हो इसका ROE कितना हेल्दी है, क्योंकि एक कंटिन्यूअस कितना बढ़िया रिजल्ट दे रहा है, ये बढ़ते जा रहा है। ये डिपेंड करता है तो सीएफओ पैट के ऊपर। पैट रेशियो क्या होता है, जस्ट एक मार्जिन है, वो सेलिंग और बाइंग मार्जिन होता है। अगर आप लोग एग्जाम्पल से समझो कि किसी एक कंपनी का पैट मार्जिन है 40%, और सॉरी अगर पैट मार्जिन है मान लो आप 20% और उसका ROE रेशियो है 40%। एक और कंपनी है जिसका पैट मार्जिन है 1% और उसका ROE है 10%। तो आप देख सकते हो कि दूसरे वाली जो कंपनी है ये इसको हम ज़्यादा बढ़िया बोलेंगे, क्योंकि 1% के ऊपर ये 10% दे रहा है, यानी कि 10 गुना। वहीं दूसरे का बात करते हैं तो 20 के ऊपर ये 40 दे रहा है, मतलब सिर्फ 2 गुना। तो आप यहाँ पे समझ सकते हो कि सीएफओ पैट मार्जिन के ऊपर निकालते हैं हम लोग, ये जो इसका ROE है वो कितना बढ़िया है। तो जो जितना ज़्यादा इसका ROE रेशियो होगा वो उतना ही बढ़िया होगा। तो दूसरी वाला आप देख सकते हो कि 10 गुना तक है, तो ये ज़्यादा बढ़िया है। तो जस्ट आपको ये समझना है कि इसकी जो ग्राफ है यहाँ पे आप चेक कर सकते हो पिछले पाँच साल में कंटिन्यूस बढ़ रहा है कि नहीं, और अगर उतना नहीं भी बढ़ा है तो लगभग लगभग अगर थोड़ा बहुत भी बढ़ा है तो हमारे लिए बहुत बढ़िया होगा। लेकिन यहाँ पे नेस्ले का आप देख सकते हो किसी की ग्राफ पिछले पाँच सालों में तो बहुत ही गजब की परफॉर्मेंस दी है और पिछले साल भर में तो रिकॉर्ड तोड़ दिया 70.27% परसेंट, जो कि बहुत ही बढ़िया है। तो हम बोल सकते हैं कंपनी हमारे लिए बहुत इंटरेस्टेड है। इस तरह की कंपनी में पैसे आंख बंद करके इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से हमें अच्छी खासी रिटर्न जरूर मिलेगी। नेक्स्ट बात करते हैं हम ROCE रेशियो का। दोस्तों ये भी लगभग लगभग सेम चीज़ है। यहाँ आपको दिख रहा होगा इसकी ROCE ratio 98.16%। आप दोस्तों इसका भी ग्राफ नीचे में चेक कर सकते हो ROCE का। ये भी आपको दिख रहा है पिछले पाँच सालों में ज़बरदस्त उछाल लिया है और बहुत ज़्यादा बढ़ा है। पिछले पाँच साल में देख सकते हो कि ये जो है 61% के आसपास था, पिछले तीन साल में 75% के आसपास, और पिछले साल भर के अंदर लगभग लगभग 98% तक इंक्रीज करा है। तो जस्ट हमें ये चेक करना होता है कि जो ROE रेशियो है और जो ROCE रेशियो है ये पिछले पाँच साल में कंटिन्यूस ग्रो कर रहा है कि नहीं। अगर ग्रो कर रहा है तो बहुत अच्छी बात है, और संग संग जितना ज़्यादा परसेंटेज बढ़ा रहेगा ये उतनी अच्छी इंटरेस्टेड कंपनी रहेंगी, उसमें हम आंख बंद करके पैसा लगा सकते हैं, क्योंकि जिसका ROE रेशियो अच्छा है, ROCE रेशियो अच्छा है, मतलब कंपनी ऑब्वियस सा बात है बहुत ही बढ़िया होगा। इस तरह की कंपनी हमारे फेवरेट कंपनी में से रहेंगी। अब नेक्स्ट बात करते हैं Profit Growth के बारे में। दोस्तों Profit Growth आपको दिख रहा है 15.43%, मतलब पिछले एक साल में इस कंपनी ने लगभग 15% का Profit Growth करा है। दोस्तों इसका चार्ट आप नीचे देख सकते हो Profit Growth का। यहाँ पे आपको दिख रहा है पिछले पाँच साल में इसका जो Profit Growth था वो अराउंड 10.7% था, पिछले तीन साल में 25.29% और पिछले साल भर में 22.57%। तो आपको मैंने पिछले अभी जस्ट बताया था कि ये जो एक साल में कम इसलिए हुआ है क्योंकि आप देख सकते हो इसका जो Sales Growth है वो भी कम हुआ था। Sales Growth के ऊपर ही Profit Growth हमेशा डिपेंड करता है, क्योंकि अगर किसी चीज़ का सेल्स बढ़ेगा तो उसके ऊपर पैसे भी बनेंगे, तभी प्रॉफिट भी होगा। आप देख सकते हो कि जो इसकी Sales Growth थी पिछले से, पिछले ईयर जो है थोड़ा सा कमा था, इसीलिए जो इसका Profit Growth है वो भी पिछले ईयर थोड़ा सा कमा है, लेकिन इतना भी नहीं कमा है कि इस पर हम बोल सकते हैं गलत कंपनी है। कंपनी बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट था तो इसीलिए बहुत सारी चीज़ें बंद हो गई थी, तो इसका भी थोड़ा सा असर दिखा इस कंपनी के ऊपर। लेकिन फिर भी कोविड नाइन्टीन के ये होने के बावजूद ये कंपनी ने लगभग लगभग अपने पिछले तीन साल का जो Sales Growth था उसको मेंटेन करा, तो ये बहुत ही बड़ी बात है। और इसकी Profit Growth आप देख सकते हो कि डायरेक्टली कितनी अच्छी से बढ़ती जा रही है, ये ग्राफ ऊपर की तरफ ही जा रही है, तो ये कंपनी नो डाउट बहुत ही बढ़िया है। तो जिस कंपनी का Sales Growth का कंटिन्यूस बढ़ रहा है, Profit Growth कंटिन्यूस बढ़ रहा है, ROE रेशियो कंटिन्यूस बढ़ रहा है, ROCE रेशियो कंटिन्यूस बढ़ रहा है, तो इन सब तमाम तरह की जो हमारी कंपनियां रहेंगी वो कंपनियां हमें हमारी फेवरेट कंपनियां रहेंगी। तो दोस्तों आज की वीडियो मैंने बहुत ही शॉर्ट किया, आज की वीडियो में बस यही था। कल की वीडियो में हम बात करेंगे इसके कुछ और टर्म्स एंड कंडीशन के बारे में, तीन चार टॉपिक और बचा हुआ है, यहाँ से आपका ये चीज़ क्लियर हो जाएगा कि किसी एसेट्स का, किसी कंपनी के एसेट्स का वो कैसे हम लोग चेक करते हैं, इसका हम लोग जानेंगे किसी बैंक को किस तरह से एनालिसिस करते हैं। तो दोस्तों I hope कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी तरह के और भी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दिए ताकि आप फ्यूचर में किसी भी तरह के वीडियो को मिस ना कर सकें। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लास्ट देखने के लिए thank you so much.